Hi everyone, welcome back to my channel, my name is Anil, और Laravel की इस वीडियो के दर हम बात करेंगे कि put method कैसे use कर सकते हैं हम एक API के साथ में, तो ये इस वीडियो के points हैं, सबसे पहले हम बात करने वाले कि put method हम use करते क्यों हैं, बाद में postman setup करेंगे put API के लिए, बाद में हम code लिखेंगे put API के लिए, और test करेंग API को और last में मैं आप से question बोचूँगा, और देखो, जैसे ही हमारा ये API वाली series खतम हो जाते है, 7-8 वीडियो ओ रहेंगे, उसके बाद में एक project पे काम करेंगे, तो API अच्छे से कैसे बनाते हैं, ये सीखलो, अभी के लिए फायदे में रहोगे, क्योंकि फिर बाद में आ ये API कुछ भी update करने के लिए database के अंदर, अब मान लो मेरे पास ये devices नाम से table है, और आपको ध्यान आया कि यार ये iPod 3 है, यहाँ पे मुझे iPod 2 करना था, mobile की जिए मुझे कुछ और लिखना था, ऐसे कुछ changes करने है API के थुरू, तो आप क्या करोगे, put API का use करोगे, right, so start क करते हैं, सबसे पहले मैंने लास्ट वीडियो के अंदर ही तीन चीज़ें अलड़ी बना ली थी, तो मैं बार-बार हो चीज़ें बताऊंगा नहीं, क्योंकि उसके अंदर time waste ज्यादा होता है, आपको सीखने को कम मिलता है, right, तो हमारी छोटी वीडियो मनेगे, आपको जल ही जाएगा, जितना आपके यहाँ पर, आपने दो चीज़े भेजी थी, id और member, बट जब put a पर यूज़ करोगे तो आपको id भी name और member id भेजी थी, तो आपको name, member id ये दोनों चीज़ें, इनके साथ id भी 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 भीजनी पड़ेगी, क्योंकि id के base पे आप उस हो सकते हैं, member id भी duplicate हो सकती हैं, तो एक जिगह पर दो तिन चीज़ें अपडेट हो जाएंगा, हमें पता नहीं चलेगा कि कौन से हमें record को update करना है, so id हमेशा unique होती है, इसलिए, right, so मैं यहाँ से एक मेरा structure बनाता हूँ, सबसे पहले put a select करूँगा, body में जाऊँगा, row, औ मैं JSON, और यहाँ पर मैं basically एक object बना दूँगा, right, so यहाँ पर मैं लिखूँगा name, और यहाँ पर जो भी मुझे name send करना होगा, let's say कि मैं यहाँ पर जो iPod 3 है, मैं इस वाले data को update करवाता हूँ, और iPod 3 की जगह पर, जो आपको नई value क्या आप update करवाना चाहते हो, यहाँ यहाँ पर लेट से आप I capital करोगे, pod 4 लिखना चाहते हो, कि आपको 4 update करना है, right, then आपको member id, member underscore id, आपको यह भेजनी है, let's say कि member id आप same रखना चाहते हो, जो पहले वाली थी, आप उसमें change नहीं करना चाहते हो, तो इसको आप 20 कर 20, same send कर सकते हो, इसमें कोई problem नहीं है, औ आपने 27 send कर लिए, आपको यह भी update करके दिखाऊंगा, बट सारी धीर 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 अपडेट करके बताऊंगा, right, और बाद में आपको id, जिसके बिहाफ पे आप update करोगे, तो यहाँ पे लिख दो id, और कौन से id अपडेट करना है, आपको 10, तो यहाँ पे लिख दो आप 10, तो इसके अंदर दो values हमारी similar है, एक value इसके अंदर नई, क्योंकि हमें नाम हमें update करना है उसके अंदर, यहाँ पे अपने select कर लिया, अब आपको यहाँ पे URL भी लिखना है, URL के लिए आप ये copy कर लो, last के अंदर add था, तो add करने के लिए, save करने के लिए पने add ले लिया थ code को देखते ही चीज़े समझ में आ जानी चाहिए, कि क्या लिखा हुआ है, right, so हमारे ये अप ready है, जैसे में send करने कोशिश करूंगा, तो मुझे error देगा, क्यों, क्योंकि अभी तक मेरी put और update वाला route ये बना हुआ ही नहीं है, और इसने हमें यहाँ पे 404 दे दिया, right, so अब इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, API के अंदर आएंगे यहाँ पे, और सबसे पहले एक नया route बनाएंगे, जो पहले वाला route बनाते हैं, इसी यो copy कर लो, जल्दी हमारा time और नहीं पड़ जाएगा, update route, और यहाँ पे एक function भी हमें बनाना पड़ेगा, मैंने function का नाम भी अपडेट ही रखती है, कोई प्रोडम नहीं है, then मैं यहाँ पे एक, जैसे मने add function बनाए था, उसी similar तरीके से मैं यहाँ पे और फंक्शन बनाऊंगा, update, ताकि यहाँ पे यही कह चोगा, इसी का मतलब यह वाला है, और यहाँ पे हम कुछ return करेंगे, ठीक है, अब return क्या कर right, so similarly जैसे अपने यहाँ पे कर रहा है, वैसा ही कुछ कर रहा है आपको, सबसे पहले एक dollar, device एक variable लेना है, और जहाँ पे लिखना है, device, colon, find, क्योंकि पहले हम सर्च करेंगे, request, req request के अंदर जो id आएगी, यह id कहां से आई, यह id आएगी यहाँ से, जो आपने third वाली id भ 10 को सर्च करेंगा, then यह क्या करेंगा, यहाँ पे लिखेगा device, device के यहाँ पे लिखेगा name, जो उसका नया name आ रहा है, वो dollar, device, name, right, sorry, request name, क्योंकि request के अंदर तो यह वाली चीज आएगी न, then similarly हम यहाँ पे, member, underscore id, और similarly हम यहाँ पे भी लिखेंगे, member, underscore, id, और similarly हम यहाँ आएगी, right, then हम यहाँ पे लिखेंगे, device, और इसको करवा देंगे हम, save, right, तो इससे हमारा काम बन जाएगा, बट हमें यहाँ पे return में कुछ ने, कुछ reply भी दिखाना है, तो इसको मैं similar तरीके से लिखेंगा, dollar, result, equal to this, आप चाहो तो इसको copy कर सकते हो, जो हमने लास्ट यहाँ पर लिख भी सकते हो, तो यहाँ पर लिख ही लेता हूँ, if dollar, result, अगर हमारा result आता है, तो इसके लिखेंगे, return करेंगे हम, later में भी कोई जरूरी नहीं कहा, पर result ही लिखेंगे, जो आपको ठीक लगे, वो लिखेंगे, result लिखेंगे, value लिखेंगे, output लिखेंगे, right और इसके लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, data has been updated, right, कोई प्राडम नहीं है, semicolon लगा देंगे, last में, और let's say कि इसके लिखेंगे, कुछ प्रोब्लम आ गई, यह किसी वज़े से चल नहीं पाया, तो हम यहाँ पर क्या कर देंगे, else, यहाँ पर लिखेंगे, operation failed, यहाँ पर update, operation failed, right, कोई प्रोडम नहीं है, सब ठीक है, अब मैं यहाँ से request फेज़ता हूँ, update वाली, जैसी मैं यहाँ पर request भीजूँगा, तो यहाँ पर, okay, so अभी के लिए मिरे पास से collect आगए, put method is not supported, क्योंकि API के हंदर हम नहीं यहाँ पर बना दिया, but यहाँ मैं put लिखना बूल गए, अधर इसको समझ भी नहीं आएगा ना, अब हमने put भी लिख दिया, अब यह फटा-फट से update कर देगा, इसने बूल update कर दिया, तो अब देखता हूँ हम database को refresh करके कि क्या, ipod 4 हो गया, यहाँ पे, यहाँ पर ipod 3 ही दिख रहा है, अब हम refresh करेंगे इसको, database को refresh क करना ही पड़ेगा, अब देखो, यहाँ पर ipod 4 आगया, अब हम कुछ और update करते हैं, अब लेट से हम 9 के ऊपर mobile के जिगा पर कोई special mobile लेते है, उसका नाम के साथ, तो हम, मैं यहाँ पर लिखता हूँ, id 9 यान की 9 वाली id update होगी, member id उसकी में, अभी के लिए क्या है, update हो गया, अब मैं यहाँ पर आके refresh करूँगा, and यहाँ पर आप देखिए, 9 Samsung वाल, इसका idea update होगी, that's great, so इस तरीके से हमारी post API भी बन गई, अगले वाली वीडियो के अंदर हम देखने वाले delete API, फिर search API, फिर authentication कैसे लगा सकते है, JWT वगरा, sentence वगरा, बहुत सा API के सारे tutorial अब बात आती है, question की, so मेरा question इसके अंदर यह है, कि क्या हमने put method यूज करा है, API के लिए data को update करने के लिए, क्या मैं post के अंदर update नहीं कर सकता, आपको मुझे यह बताना है, comment box के अंदर लिखे, क्योंकि देखो, technical issue जा जा तो मैंने जो post लिखा था, उसके अंदर भी कु थी क्यों use करा, post use क्यों नहीं करा, आपको इसका answer देना है, comment box के अंदर, और bye bye for a moment, God bless you.